चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरू दबाए हमाई न्यू वीडियो अपडेट पने के लिए तो हेलो स्टूडेंट्स यदि आप भी बीए बीए से बीकॉम फश्टी आगे स्टूडेंटे तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाली है तो मैं आपके लिए स्पोर्ट तधा फिजिकल एजुकेशन से सो एसे इंपोर्टेंट कोश्चन लेकर आ तक जरूर देखिए यदि आपने पूरे वर्ट कुछ नहीं पढ़ा है आपके वाल इन प्रशनों को ध्यान से पढ़ लीजिए और वीडियो को एंड तक देख लीजिए तो आपके एकजाम में 80 या 90 प्लस आने तय है तो आए टाइम व्याशन कारते हैं वीडियो को रखा है याँ पर इसका उत्तर है उननीस सो पचपन तो आपका राइट आनस्वर उननीस सो पचपन होगा क्योंकि आई एस आई परमणा चिन उननीस सो पचपन में लाउ क्या गया था तो आई दूसर परसंद देखते हैं बाल्या वस्त्तकी अवधी होती है इसमें हम अगला कोश्चन देखते हैं अनुवान सिकता का संबंद निमन में से हैं तो इसका आपका राइट आनस्वर होगा उपर्यूक्त सभी इसमें उपर्यूक्त सभी होगा तो इसमें आपका राइट आनस्वर होगा अस्टी से एक सो बीश नेक्ट कोश्चन है भारते रेड क्रोस सोसाइटी के इस वर्स हुई थी नेक्ट कोश्चन है मनो विज्ञान की साखाए कितनी है मनो विज्ञान जो है इसकी साखाए दस होती है हिरेडिटी जीनियस पुस्तक के लेखक कौन है तो हिरेडिटी जीनियस पुस्तक के लेखक जो है वो गाल्टन है तो हमारा गाल्टन भी सहीत तरह होगा वोई परदोशन अधिन्यम इस वर्ष बनाया गया था तो वोई परदोशन अधिन्यम जो है वो 1981 में बनाया गया था तो हमारा C ओप्शन से होगा तो नेक्ट पॉस्टन की और बढ़ते हैं मनुष्य में क्रोमोसोंस की संख्या कितनी होती है तो मनुष्य में तेहिस जोड़े क्रोमोसोंस की संख्या होती है भी आंस्वार हमारा C आंस्वार है नेक्ट पॉस्टन है ओलंपिक किसकी परत्योगिता है तो आपको पता ही होगा कि खेल परत्योगिता होती है किर्केट को ओलंपिक खेलो में कम सामिल किया गया था तो किर्केट को ओलंपिक में 1922 में सामिल किया गया था भारत ने ओलंपिक होकी में कुल कितने पदक प्राप किये हैं तो भारत ने कुल पदक 11 प्राप किये हैं होकी में तो next question देखते हैं क्या है Next question है Hoki का जादूगर किसको कह जाता है तो होकी का जादूगर Major Dhyan Chand को कह जाता है किर्केट का मूल नाम क्या होता है क्लग बॉल लोना किस खेल से संबंदित है तो लोना कबड़ी से संबंदित है तो हमारा B answer, C answer है तो बढ़ते नेक्ट क्वेश्चन क्यों तो हमारा 17 जो क्वेश्चन है मानक ट्रेक में एक लेन की चोड़ाई होती है तो इसका answer होगा C एक पॉइंट दो दो मीटर अगला क्वेश्चन है साक्षी मलिक किस खेल से संबंदित है तो जो साक्षी मलिक है वो कुष्टी से संबंदित है लिबरो किस खेल से संबंदित है तो लिबरो जो होता है वो वोली बॉल से संबंदित है मानों सरीर की सबसे लंबी हड़ी है तो इसका B option सही आंसर होगा Femur bone सबसे लंबी हड़ी है शिक्षा का उद्धेش्य निन मेंसे नहीं है तो शिक्षा का जो उद्धेश्य होता है वो उत्तीर्ण होना ये आंसर होगा बालक का पर्थम शिक्षक है तो बालक का पर्थम शिक्षक उसकी माता होती है शिक्षा द्वारा विकास होता है तो इसमें डियांस्वर होगा हमारा तो उप्रियुक्त सभी का क्योंकि व्यक्तितो राष्ट्रो और समाजी तिनों का विकास होता है इसमें Next question है किसने का खेल को खेल की भावना से खेलो तो ये जो कहा था ये महतमा गांधी ने कहा था तो इसका आंस्वर हमारा D answer होगा महतमा गांधी भारत में खेल M कि इस्थापना कब हुई तो इसका आंस्वर A होगा 1958 में हुई मेहत्वपुर्ण कुस्तक history of physical education के लेखा कोन है इसक선 इसका answer होगा इराज अहमद खान इराज अहमद खान PT का पुर्ण रूप है तो PT का पुर्ण रूप जो होता है वो हता है physical training तो हमारा B answer होगा चलिए नेक्ष पोचन देखते है खेलने के लिए अवशक है खेल कित मैदान मस्तिक्स ये तीनों अवशक होते हैं तो उपरिक्त सभी यह आंस्वर होगा सिक्सा में सारी रिक्सिक्सा का महतुब किस सताब्दी से माना जाता है तो इसमें होगा चोदेवी सताब्दी तो ये आंस्वर हमारा सहीbahा आंस्वर होगा सारी रिक्सिक्सा का महतु चोदेवी सताब्दी से माना जाता है तो नेक्ष कोचन देखते है किसने कहा सुष्ट सरीर में सुष्ट मस्तिस्क निवास करता है तो ये कहा था प्लेटो ने तो हमारा बी प्लेटो सही हुआ राश्टे खेल दिवस किस तिथी को मना जाता है तो ये मना जाता है पंदरा अगस्त को बहरत में सारी दिक्षा का जनक किसे कहा जाता है तो भारत में सारी दिक्षा का जनक इन में से कोई भी आंस्वर नहीं होगा तो हमारा जो सही आंस्वर होगा तो इसका H.C. बक सही आंस्वर है Next question है Ball out किस खेल में परियोग होता है तो बोल आउट जो है वो रगभी में परियोग होता है रगभी से ही आंसर होगा 2010 के राष्ट मंदर खेलों का आज़न करना कुन सा देश था तो ये भारत में ही हुए थे 2010 में भारत में ही राष्ट मंदर खेलों का आज़न हुआ था पीवी सिंदु ने उलम्पिक खेल 2016 में कौन सा पदक जीता था तो इसका आंसर होगा रज़त पदक जीता था किस देश ने सरवादिक बार किर्केट वर्ल्ड कप जीता तो इसका आंसर हमारा ओस्ट्रेलिया होगा सारी स्वस्ता का विकास इससे किया जा सकता है तो इसमें उप्रिक सभ्यान सरोगा भारत ले सरोंफर्थम विशू कप किर्केट जीता था वर्स तो भारत ले 1983 में जीता था संतुलित आहार की अवशक्ता इसके लिए होती है तो इसमें फर्स्ट ओप्सन सही होगा ए समुचित वर्दि एयों विकास एक मानक ट्रेक की लंबाई होती है इसमें होगा 400 मीटर एक मानक ट्रेक की लंबाई 400 मीटर होती है संतुलित आहार में सम्मिलित होता है तो संतुलित आहार में ये सभी सम्मिलित होते है तो उपर्युक्त सभी आंसर होगा इसका मिलखा सिंग किस खेल से संबंदित है तो मिलखा सिंग जो है वे एथलेटिक से संबंदित है तो इसका आंसर होगा एथलेटिक्स किस किरकेट खिलाडी ने सरवाधिक टेस्ट सतक बनाए है तो इसका आंसर होगा सचिन टेंदूकर व्यक्तित विकास को प्रवाइद करने वाले कारक है इस प्रशन का उत्तर जो है वो होगा उपुरिक सभी डुरन्ड कप किस खेल से संबन देते ये फोटबोल से संबन देते कि सब्दियों में विटामिन एक की मातर अधिक पाई जाती है तो इसका आंसर होगा गाजर गाजर में सबसे ज़्यादा विटामिन ए पाई जाता है भरत के लिए ओलंपिक कांज से पदक जीता है तो इसमें लेंडर पेस ने भी जीता है वो साइन नहवाल करनम मलेशवरी तो इसमें उप्रिक सभी आएगा परसोना सब्द का अर्थ है परसोना सब्द का अर्थ होता है मुखोटा ट्राश्ट मंडल खेलों का प्रारम कब और कहा होगा तो इसका आंसर होगा बी 1939 हैमिल्टन नेक्स्ट को स्टनन है विशू कब किर्केट परतीवीता कब आर्म हुई नेक्स्ट को स्टन है हमारा प्राचिन ओलम्पिक हैलों का प्रारंबिक वर्ष है इसकार होगा साथ सो छंतर ईसी पूर नेक्ट कोश्चन है एसन खेल सुभारम करने का स्रे किस देश को है एसन खेल सुभारम करने का जो स्रे है वो भारत को ही है वर्स 1948 ओलम्पिक खेलों का आईजन इस्थल था इसमें आपका बी सही आनसर है लंदन भारत सरकार द्वारा सारी शिक्षा के लिए राष्ट्री योजन का परकासित हुई इसका आनसर है आपका 1956 ये 1956 में आईजित हुई किस खेल में केवल 6 खेलाड़ी एक तरफ से खेलते हैं तो ये आपका आनसर होगा वोलीबोल वोलीबोल में केवल 6 खेलाड़ी एक तरफ से खेल सकते हैं नेक्स्ट कोश्चन है भारत का राष्ट्र खेल है तो बारत का राष्ट्र खेल तो आपको पता ही होगा होकी है तो नेक्स्ट कोश्चन है आपका उलम्पिक खेलों है भारत ने किस खेल में पर्थम स्वरन पदक जेता तो इसमें दी होकी होकी में पर्थम स्वारन पदक जीता था दो ओलम्पिक खेलों के बीच का कितना अंतराल होता है तो इसमें आएगा चार वर्स कौन से देश 2020 ओलम्पिक खेलों का आयोजन करता है इसकी नई डेट जो आई है वह आई है 23 जुलाई 2021 तो ये आपका 23 जुलाई 2021 को होने वाला है तो चलिए नेक्स पॉस्चन के और बढ़ते हैं नेक्स पॉस्चन है अनुवान सिकता के जनक है तो इसमें आपका जोन मेंडल आएगा जोन मेंडल है इस करवी रोक किस की कमी से होता है ये वितामिन C की कमी से होता है खेल कि अवस्ता किसको है इसमें आपका उपरिक्त सभी है 32 वे ओलम्पिक खेलों का इस्थान है तो ये टोक्यों है कि आई ओ सी का पूर्ण रूप है तो इसका आनस्वर आएगा सी अंतराष्टे ओलम्पिक समीथि मानों सरी में कितनी हड्या होती है तो इसमें आएगा 206 हड्या होती है ओलम्पिक शेहर यहां पर इस्थिते तो इसमें आएगा ग्रीज ग्रीज में इस्थिते चलिए नेक्स कोर्शन देखते हैं आध्यानिक ओलम्पिक खेलों का प्रारम वर्स है तो इसमें आपका अठारोश च्छान में भी ओप्सन सही है रद्याम विकास को प्रावित करने वाले कारक्त है तो इसमें लिंग आयू पोशन यह सभी है उप्रिक्त सभी आएगा व्यान से पूर्व ध्यान रखने योग कि बिंदू तो इसमें यह सभी हैं अफरक्त सभी घा लीका सो dovर भी यहां पर वास्त दिया गया तो इसकी जगें आपको वसा कर ले आ हैग तो यह वसा आएगा वसा प्रावतिकम खे शरोते गी नेक्स्ट कोश्चन है रतोंधी की बीमारी किस की कमे से होती है तो रतोंधी विटामिन ए की कमे से होती है व्याम करने का सरोत्तम समय है यहाँ पर आपका प्राते काल आएगा प्राते काल सरोत्तम समय है अन्तराष्टे खेल मनोज्ञान सोसाइटी की स्थापना इस वर्स हुई, तो अन्तराष्टे मनोज्ञान सोसाइटी की जो स्थापना हुई थी, वो 1960 में हुई थी, तог़ि आनस्वर पी बात होता है, खेल मनुग्यान के पिता में है, यहां पर यह सभी गलत दिये हैं, तो हमारा काल मैन ग्रीफिक यह सही आमसर होगा, ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाले भारतिय दल का नियंतरन कोन करता है, इसमें I, O, A, B आपका सही आंसर होगा, तो I, O, A की फुल पॉंच जो होती है, वो होती है, Indian Olympic Association, तो next question देखते हैं, next question है, किस खिलाड़ी को flying sick कहा जाता है, तो इसमें आपका आएगा, मिल्खा सिंग, मिल्खा सिंग को flying sick कहा जाता है, संतुलित आहर में पाए जाता है, तो इसमें आपका उत्तर है, उप्रियुक्त सभी, next है, व्यक्तितों का आयाम है, तो व्यक्तितों का आयाम जो होता है, वो उप्रियुक्त सभी आएगा, next question है, आपका vitamin K निम्न का विकास करता है, तो vitamin K जो है, वो हमारी त्वेचा का विकास करता है, तो A, option सही आमस्वर है, शरी के लिए उर्जाप्राप्ति का मुख्य साधन है, तो आपको इस पे लगाना है, C, काबो हाइडरेट उर्जाप्राप्ति का मुख्य साधन है, next question है, ओलंपियाड क्या है, ओलंपियाड जो है, वो दो ओलंपियाड खेलों के बीच का समय होता है, हो की खेल से कौन संबंदित है, तो हो की खेल से जो है, इनमें आएगा परगट सिंग, किस देश का राष्टे खेल हो की है, तो हो की तो सब जान देगे कि भारत का राष्टे खेल है, नेक्स्ट कोश्चन है, ओलंपिक वाक्य फोर्टियस दरसाता है, तो फोर्टियस जो दरसाता है, यह दरसाता है, सक्ति वर्धक, तो आपका सी से ही आंसर होगा, सारी भी शिक्सा का स्वार्ण काल किस काल को कहा जाता है, तो इसका आंसर आपका एथेंस काल होगा, Foundation of Physical Education उस तक के लेखक कोन है इसका आंस्वर होगा आपका Charles A. Voucher सारी शिक्सा के अंतरगात आता ही इसमें उप्रियुक्त सभी आएगा डावलोग एच्चो की स्थापना कब हुई थी तो World Health Organization की स्थापना 1948 में हुई थी बी आंस्वर बी ओप्शन से आंस्वर होगा नेक्स्ट कोश्चन है सरुदाता रख्ट समू को कहते हैं तो आपका C ओप्शन सही होगा O प्लस रख्ट में सम्मिलित होता है तो इसमें सम्मिलित होता है R, B, C Red Blood Cells संक्रामक रोग है इसमें आपका B सही आंस्वर होगा चिकन पॉक्स नेक्स्ट कोश्चन है एड से संबंदित है एड से संबंदित है हड्यों में किस तत्तव की अधिकता होती है तो हड्यों में केल्सियम की अधिकता पाई जाती है तो आपका अंतिम कोश्चन है कि यह भाग सुचन तंतर का नहीं है तो यह सबसे हलका प्रेशन पूछा गया है तो इसका आंसर होगा आखे तो इसका आपको यह मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईए और जितना होसा कि वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए इसके मेरी आने वाली हरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहेगी